ओम स्री गनेशा इनमा दोस्तो एश्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 31 जनवरी मंगलवार के रासी फलक के बारे में की हा दिन तुला रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर मना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों जीवन साती से आज आपको शहुग पराप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होनी की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्याबी प्राप्त होनी की संभावना बन रही है साथे साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विध्यार्तियों को भी उच्छ सिक्षा प्राप्त करने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिक्षित उच्छ सिक्षा की कामना पूरी हो सकती हैं जैदोस्तों कार्य छेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको नेने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार्य इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है काम का जिसे संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं या दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा परिवारिक जीवन में उल्लास में वातावर्न रहेगा सुब समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सैयोग मिल सकता है यदि आप घर परिवार के साथ किसी कार्रे को करने का प्रतन करते हैं तो वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आपका मन बहुत दिप्रसन रहेगा दोस्तो साथी साथ यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रैतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कार्रे वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई निवेश करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको काम या भी अच्छी प्राप्त हो सकती है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्त- आप अपने करेचित्र में व्यस्थ होने के कारण तथा जीवन के अन्य पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्य था आपके कार्याले में आपको परिसानियों का सामना करना पड़ सकता है कार्य सफलता के लिए आपको द्रण इक्षा सक्ती और मनोवल की आवश्कता होगी साथिसाथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहें फिर भी आपके घर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तेयार करना चाहिए ताकि प्रती कूल समय में परिसानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेक कर सस्पेंस हो सकता है साथी साथ कारे छेतर में भी काम की अधिता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करने पड़ेगी पर दोड़ के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन व्यथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम वानी पर सेयम रखे अनियता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरत होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सैयोग हो सकता है जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इस से आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रत दी होगी जैदोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के ऊपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रैतन करें शाते सात यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आप के लिए बहुती लकी सावित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारोबार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धनलाब के इस्तिती रहेगी विध्यार्तियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारेच्छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कारेभार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थित्र रहेगी नौकरी में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्थ का भी विसे सुलूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती है इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विसे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशे सुपाई क्या है दोस्तो आज आप इश्नान आदिशे निर्वत रहुने के बाद भगवान बजरंग बली जी की प्रतिमा के सामने एक चमेली के तेल का दीपक अवश्य जलाएं और साति सात वहीं बैटकर एक बार बहुती सच्य मन से बहुती स्रदभाव से हनमान चालिसा का पाठ एक बार आप अवश्य करें और साति सात अपनी मनों काम नहीं मांगें जादोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल नहीं है समस्त परिशानियों का अंत करेंगे और आपको सीग रही सुप फलोग की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहे बहुत यासानी से भगवान बजरंग बली के आसिरवाद से बनने लगेंगे दोस्तो बगवान बजरंग बली का आसिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्वोक्स में जै बजरंग बली अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद